Deepak nitrite share price शानदार नतीजे से मिला शेयरों को सपोर्ट, पाँच परसेंट उछल गए भाव। सितंबर तिमाही के शानदार नतीजे पर deepak nitrite के शेयरों में आज खरीदारी का जबरदस्त रुझान दिखा। इसने deepak nitrite के शेयरों के लिए माहौल पॉजिटिव किया। शेयरों की दमदार खरीदारी के चलते deepak nitrite के शेयर इंट्राडे में पाँच फीसदी से अधिक उछल गए। मुनाफा वसूली के चलते भाव में सुस्ती आई, लेकिन अब भी यह काफी मजबूत स्थिति में है। सितंबर तिमाही के शानदार नतीजे पर deepak nitrite के शेयरों में आज खरीदारी का जबरदस्त रुझान दिखा। सितंबर तिमाही में इसका मुनाफा सत्रह दशमलव पाँच शून्य फीसदी उछल गया। इसने deepak nitrite के शेयरों के लिए माहौल पॉजिटिव किया। शेयरों की दमदार खरीदारी के चलते deepak nitrite के शेयर इंट्रा डे में पाँच फीसदी से अधिक उछल गए। मुनाफा वसूली के चलते भाव में सुस्ती आई, लेकिन अब भी यह काफी मजबूत स्थिति में है। दिन के आखिरी में बीएसई पर यह एक दशमलव आठ सात फीसदी की बढ़त के साथ दो हजार एक सौ अड़तीस दशमलव एक शून्य रुपये के भाव पर बंद हुआ है। इंट्राडे में यह पाँच दशमलव दो छह फीसदी उछलकर दो हजार दो सौ नौ दशमलव शून्य पाँच रुपये पर पहुंच गया था। deepak nitrite क्यू दो रिजल्ट्स की खास बातें। सितंबर तिमाही में deepak nitrite का शुद्ध मुनाफा सालाना आधार पर सत्रह दशमलव पाँच शून्य फीसदी उछलकर दो सौ पाँच दशमलव एक शून्य करोड़ रुपए पर पहुंच गया। कच्चे माल की लागत में कमी के चलते इसका ऑपरेशनल परफॉर्मेंस सुधरा, जिसने मुनाफे को सपोर्ट किया। इसके चलते एबिटडा मार्जिन भी सालाना आधार पर तेरह दशमलव आठ फीसदी से उछलकर सत्रह फीसदी पर पहुंच गया। इसके प्रॉफिट में उछाल रेवेन्यू में गिरावट के बावजूद रही। सितंबर तिमाही में इसका रेवेन्यू नौ फीसदी से अधिक गिरकर एक हजार सात सौ अठहत्तर दशमलव एक शून्य करोड़ रुपए पर आ गया। deepak nitrite में आगे क्या है रुझान। नेट प्रॉफिट में ग्रोथ के बावजूद टॉप लाइन ग्रोथ में कमजोरी से वैश्विक केमिकल मार्केट में कमजोरी का जो संकेत मिल रहा है, उससे deepak nitrite के शेयरों पर नियर टर्म में दबाव दिख सकता है। हालांकि एनालिस्ट्स का यह भी मानना है कि चीन से इन्वेंट्री की आवक कम होने के चलते इस वित्त वर्ष के आखिरी तक इस सेक्टर में रिकवरी की उम्मीद है। पिछले एक साल में शेयरों के चाल की बात करें तो पिछले साल सात फरवरी 2023 को यह एक साल के निचले स्तर एक हजार सात सौ इकतीस रुपये पर था। इसके बाद सात महीने में यह सैंतीस फीसदी उछलकर एक साल के हाई दो हजार तीन सौ बहत्तर दशमलव नौ पाँच रुपये पर पहुंच गया। इस हाई लेवल से फिलहाल यह करीब दस फीसदी नीचे है।